है गाइस असलाम वालेकुम वेलकम बैक टो चैनल दिस समीर एंड यौ वाचिंग एमस्कुड गाइस हम लोग है मुंबई के अंदर बेडी चॉल में है हम लोग साउत मुंबई के अंदर हमारे साथ है इम्रान भाई और इनके पास जो बखरे है माशाला सब एक से कॉलिटी के बख रहे है तो हम लोग सब बखरे दिखाएंगे एक एक करके दिखाएंगे तो वीडियो पूरा देखेगा वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन को क्लिक कर ले शूट के रिगारिंग को इनक्वारिये तो दिस्किप्शन में में मेल इंस्टाग्राम आइडियो आपको मिल जाएगा मेल या डियम करके आप लोग मुझसे कॉंटेक कर सकता है या फिर इम्रान भाई के पास भी नंबर है आप लोग इन से भी नंबर ले सकते जो चलिए वीडियो को शुरू करते है अलेकुम बाई अलेकुम इम्रान भाई एक्जेक लोकेशन अपना जो है यह बैडी चॉल ही है ठीक है और मुंबई साउथ मुंबई के अंदर आया है फेमस लेंडमार्क क्या है इसकार्स लेंडमार्क है अलमास होटल एच्पी पेटल के पास ही है ओके मैं तो बोलता अलमास लेंडमार्क रहेगा अगर वहां पर भी कोई पहुंच के फोन करेगा तो आप उनको रिस्ट कर सकते हैं तो को लेकर आजाए कि करीब है आज मेड़का भी नहीं है रस्ता उस्ते भी कम है इंशाल्ला सो पहला बकरा हम लोग दिखा रहें गुजरी गेंदर रहें औ और क्या डीटेल पर है यह बकरा और यह पहले तो मुझे में को पहले यह बताओ आप जितने बकरे मैं देख रहा हूं सामने स्क्रीन के ओपर इस सब बखरे अपने पले वे बखरे हैं ने इसमें कुछ पले वे अपने हां कुछ पर्चेसिंग किये वे ठीक है मिरको लगता पर है दो दात पर है वेट का अंदाज 45-50 कज वेइंग मशीन है अपने पास 45-50 कज नहीं यह बकरा ज्यादा है और 50 अबवी पकड़ेगे 52-53 जो भी होगे लेकिन 50 प्लस ही यह बकरा दो दात पर है जो भी होता है तो फिर उसमें इसमें हो जाती है अंडूल है ना वैक्स वैसिनेटेड है दिखाएंगे वैई थोड़ा सामने से करके दो दात नहीं चार दात पर है ठीक है चार दात पर है लेकिन कॉलेटी बहुत अच्छी है और वैई डिमांड क्या कर रहे है इसकी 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 टमांड हमकरे 26,000 फिर नेकोशिट करेंगे तो दबाद हो और कॉलिटी अच्छी है और सबसे बेस्ट यह है कि आप बैठे हो साउथ मुंबई में लोगों को कन्वीनिंट भी बहुत है लोग यहां से भीवंडी ना पड़गा ना देवनार जाते हैं यहीं के लोग काफी जाते हैं यहां वाँ तो उनके लिए बहुत कन्वीनियंट है तो 26,000 में आपका ट्रैवलिंग बच रहा है आपका एक्सटा जो एक्सपेंसे खाना पीना यह वो जो भी जाता है वो सब बच रहा है बखरा लो अगर बखरा कोई लेकर यहां पर रखना चाहे तो रखोगे यहीं मसला इस एरिये का है यहां घर बोट चोटे-चोटे होते है तो घर पर यहां रखने की जगा नहीं होती है तो कैसे क्या करेंगा अगर कोई जैसा आप क्या प्रॉब्लम है वैसे यहां के लोकल्स को वही प्रॉब्लम है तो क्या फिर उसका क्या दूसरा अल्टरनेट ऑप्शन है तो कहीं पर आप अरेंज करवा देंगा लेकिन हमा बात करवा गया उनको बता दीजिए ठीक है तो दूसरा बक्रा दिखाते है अपने इम्रान भाई यह एक और वक्रा है यह भी गुजरी में ठीक है किते दात पर रही है यह दो दात पर चीक है दो दात फ्रेश की आवाइस ने और वजन का अंदाज का हो गया इसका 60 kg 60 kg ठीक ह और वैक्षिन वाँ इसका अपने पास का पलावा जान वो रहा है अपने पास का पलावा लेकिन इस से लिए वाइक्षिनेड गया ठीक है वह चिक है नहीं है यह है ना जींदेगें एक रहा है टीक है क्या डिमांड कर रहे है इसके डिमांड 29,000 मैं बखरे के सारी चीज़ तो है अच्छी माशालला मैं बोलूगा लोगों के इसके पैर देखो फांडेशन अच्छा है तो बकरा अगर कोई पल्टी भी करता है तो इंशालला अच्छी ग्रोथ मिलने के चांसेज है और कुर्बानी के लायक तो यह होई चुका है कलर बहुत अच्छा है खुबसुरत है और मुंबई क्लाइमेट सेट साउथ मुंबई के अंदर है यह सब सब ब्लस पॉइंट है आप यहां पर आओ बकरा पसंद करो अपने आ ले जाओ ठीक है 29,000 स्लाइडली नेकोशेट हो जाएगा आपके को चैनल से आएगा तो इंशालला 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 चाब यह है खसी में हाइड बड़ी अच्छी है इसकी 39 और डिटेल पूरी गया है इसकी चार दाथ पर है और वेट का क्या अंदाज होगा आपने पाले हो ना अपने पास रखे कपसे रखे हो यह अचा तो आप रेगूलर ट्रेडिंग करते हो यह फर्स टाइम कर रहा है इसमें कुछ कम जादा करेंगे हमारा भी एक केम था लोग इतना लंबा भीवंडी जाते यह जो है कम रेड़े में हम लोग आपके पास आके आप बोल रहे हो लिए वेक्सिनेशन के लिए दो पूरा में तुरा दो महिना लग जाता है पुरा कोर्स कर लेंगें आपने पास का है उसका आप डिटेल उसके जिम्मादारी आपकी ना और यह जो आपने आगे से लिया वहां से बोलकर आया कि वैक्सिनेशन नहीं किया हूं ठीके इसका चेहरा थोड़ा देखो मैं जूल करता हूं भाई वाउ क्या बात है माशाओला बकरा देखो फ्रेम देखो इसकी बहुत अच्छे 30,000 नेगोशेट होगा ना इसमें बहुत अच्छे बढ़िया माशाओला तो यह एक और बकरा माशाओला भाई है यह एक अन्डूल में खसी में अंडूल में ब्रीड कॉन सी है यह अपना सुजद है सामने से घड़ो ऐसे माशाओला बकरा अच्छा है क्या वेट का अंदाज होगा 50-55 के अंदर रहेगा 50-55 के अंदर रहेगा वैक्सिनेशन किया हुआ है यह वैक्सिनेशन बोल के दिया लेकिन अच्छा यह पूरा लॉट आपने उठाया हो एक ही जगा से उठा कर रहे हो आप इसको ट्रेडिंग में कंवर्ड कर रहे हैं चीक है इसके पहले कभी सीजन में माल बेचे आपने यहां से तो अभी तो यह छोटा लॉट है जैसा भी सीजन आने में सीजन शुरू हुए है समझो तो और आगे कुछ आएगा रेगूलर चालू रहेगा और इसे थोड़ा थोड़ा लॉट लाते रहो पूरा राउंड जायर भी चालू रखेंगे इंशाला है यह बखरे का क्या डीटेल बता है आपने 55 52 55 ना 50 से 55 के भीश ठीक है और दांट दिखा दो जड़ा चार दांट ठीक है और डीमांड 26 ताउंड इस नहीं रहां पर डांट रेभाइं तुम क्या कर रहा तुमको इसमें बच रहे हैं अपने हेकिमां अलम्द ना कम दोश्य करेंगे इंशाला होगा है जो तुम बॉटम लाइन पे दे रहे हो 15 रुपे का मार्जिन उएगा सभी बात है चलो इसमें से 19-20 तुड़ा हो जाएगा जादा की उमीद नहीं है और आप ये देखो कि आपका विवन्डी या पढ़का जाने का खर्चा बच रहा है और जब आगर आदमीन जब पढ़का जाता है न तो बीच में डाबे वाले बैठे लेने के लिए 6,000 रुपे तो वो बच जाता है गाड़ी का डीजल बचेगा पैट्रल बचेगा और मैनत बच जाएगी यह जाएगा और यह जाएगा यह जाएगा यह देखे माशाओला और खापी के मस्ते मतला गरम नहीं है यह तब ही इसकी यह आलत बनी है माशाओला यह अपने बस कपसे है यह लगवाग एक हफते से एक हफता होगा है तो दाने वाने पर सेट हो गए बच्रे आपने पैसे मांगे तरी एट ताउजन क्यों इसका प्राइस इतना थोड़ा सा इ इसकी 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 बदन में भी आप छोड़ोगे तो जानवर को देखो गें नहीं है चीज अच्छी है इंशालला थर्टी एट थाउसन में तोड़ा नेगोशेट भी करेंगे ना बहुत अच्छे नहीं बखरा अच्छा है नो डाउट ठीक है इसके बाद अभी हम दिखाएंगे यह तीनों अगीने आपके है ना चलिए इस यह देखे माशालला खुब्सूरत बखरा यह वाइड आइस में है गुलावी बच्चा है इम्रान भाई सोज़त में क्या क्रॉस है यह यह औरडी में तो सोज़त नहीं है यह और हैदरावादी में क्रॉस है यह वाइड आइस में है ओके हाँ वो तो दिख रहे है वाइड आइस में समझ में आ रहा है ओके और क्या वेट की डिटेल होगी इसकी यह 65-70 के भीच में है ओके दात दात यह चार दात पर है 65-70 kg माशालला बखरा यह अपने पास कब से यह अपने पास लगबक दो महने से दो चाली सजार रूपे 65-70 kg का बखरा है चाली सजार रूपे चार दात का है नेगोशिट करेंगे करेंगे इंश्याला समीर भाई यह डीटेल आपको हमारे असीब अच्छे से बताएगे जानवर के बारे में इनको नौलेज जाता है असीब आज़ो ज़रा क्या बाते जो अच्छी चीज़ है अच्छी चीज़ है गुलाबी में ने बता दिया वाइड आइस बता दिया वेड बता दिया डीटेल सारी दे दिये माशार लाह ठीक है चाली सजार रूपे आप बता रहे हो ठीक दो आप दो आप धीक जीज़ है अच्छी चीज़ है लाइड लाह यह जन्य एक और बहितरी इस है क्या डीटेल उपारिस की जिए आट मेने का सभिर बच्चा है पाराई थीज़ को खट्सी और अंडूले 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 अच्छा ब्सं लाह बहितरी की बताईब ऑ माशाला, टॉप टू बॉटम, हर चीज में पुरा भी है, इनको कुछ स्पेशल ट्रीट्मेंट मिलती है, इनकी पीटी बीटी या दर बकरों से थोड़े ज्यादा देख रही है, या तो फिर वे एक हफते पुराने ये पुराने बकरे होगे, ये अलम्दुलिल्ला कैसे खान इसके क्या वजन का अंदाज होगा, ये डबल एड़ी में, माशाला, डबल एड़ी क्या होती है बाई, ये इसका फ्रेम जो है, जो अच्छे पुराने लूप पिये होगे और बोल रहते तो डबल एड़ी में माने लगे, देखो अपने को तो बकरा दिखता है, सिंगल और बकरा अच्छा है, फाउंडेशन अच्छा है उसका, पैर पूर्जे के अच्छा है, डबल एड़ी कुछ भी नहीं होती है, अपने अंदर भी सिंगल एड़ी होती है, बकरों में भी सिंगल एड़ी होती है, अलहमदुल्ला, और इंशालला बकरा जो ले जाएगा, तो क्या दिमांड करेंगे बाई इसके वेट क्या बता है परने जब इए था किते ड़ी देम पहले के थे लगबाग वारा दिन पहले फोडी पाइपो दिन पहले फोडी फोडी फाइप एडी पर है यह माशाहाल। क्या डिमांड करेंगे इसकी डिमांड अपने 28,000 रुपे नेगोशेट करेंगे पालने वाली चीज है अच्छी चीज शॉक करने वाली चीज है बहुत अच्छी और शॉक पूरा हो जाएगा इसके अगर इसको कोई और खसी कर दे और किसी अच्छे हाथ पे चला गया माशालला बढ़िया वैक्सिनेटेड़ ना ठीक है इसके बाद यह दिखाएंगे कोटा जी तो गाइस यह देखे माशालला कोटा अब बहतरीन लंबी फ्रेम और इसकी पेटी पेटी का अंदाज आप लगा सकते हो कि कितनी घहराई वाली पेटी यह इसकी सिक्के क्कॉलिटी अच्छी बग रही है वाई क्या डिटिल पर है यह बखरा चार दात पर है संगर बाई और इसका वेड़ 65-70 के बीच मेरे इसाब से 70 के उपर ही रहेगा लेकिन फिर भी मैं बोह रहा हूं कि 65-70 कि किसी को फिर लेके जाए फिर वो बोले नहीं कि आपने वीडि लास बकरा है और बकरे इससे पहले भी हमने जो दिखा है जिनका भी वेड बताया गया है सबका वेड अंदाजा ही बताया है यहां कोई कांटा वाटा नहीं है आप अपने पास ले जागे अगर कांटा करोगे और बाद में बुलोगे आपने इतना बताया था तो आप पैसा एक्स्टा नहीं मांगा जाएगा और माइनस होगा तो आपको पैसा रिटन नहीं दिया जाएगा ठीक है तो यह कितने दाथ पर है यह चार दाथ पर है माशाओला फुल शबाबदर कोटा है बखरा चार दाथ माशाओला और कितने 65 to 70 kg बता है 70 kg बो रहे है 70 प्लस ही इंशालला बखरे के पैरपूर से अच्छे हाइड आपने नापे दे भाई यह हाइड 38 है 38 की हाइड अपने पास कबसे यह लगबख तीन मेने से वैक्सिन अपन ने किया हुआ है चीक है डिमांड क्या कर रहे है इसके डिमांड भाए 48,000 नेगोशेट करेंगे जी जी सब्सक्राइब टीक है वीडियो क्लोस करेंगे इंशालला आप पहुचे इनको कॉल करें इंशालला आप यह आपको रिसीफ कर लेंगे टीक है वीडियो क्लोस करते जो भी बखर आपको पसंद आया होगा आप लोग यहां आए देखे पसंद करें उसके बास सोधा क मिलते हैं आप से अगले व्लॉग में जबते हैं के लिए गुट बाइश टेक केर अला अपिस